हुसन आरा का मकतब में बैठना था कि मोहल्ले का मोहल्ला टूट पड़ा, जिसे देखो अपनी लड़की लिए चला आता है। एक दिन सफ़ीहन नाम की एक औरत अपनी लड़की के साथ आई, जिसे लिखने पढ़ने का बहुत शौक़ था। सफ़ीहन चाहती थी कि उसकी बेटी फजीलत घर में झाड़ू दे, लिपा पोते, बर्तन मांजे, लेकिन लड़की का दिल इन कामों में नहीं लगता था। माँ के कहे से कर तो देती थी, मगर बेदिली से। एक दिन जो सफ़ीहन अपनी बेटी पर बहुत नाखुश हुई तो उसे साथ लेकर असगरी के मकतब में चली आई। कहने लगी, उस्तानी जी, ये लड़की बड़ी निकम्मी है, इसको ऐसा अदब दो कि घर के काम पर इसका जी लगे। असगरी ने जो देखा तो फजीलत को अपने ढपका पाया, बस उसे मकतब में बिठा लिया। इधर फजीलत को अपनी मर्ज़ी की उस्तानी मिल गई। वो नूर के तड़के आती और दोपहर का खाना खाने जाती। खाना खाया और वापस भागी, पानी मकतब में आकर पीती। कभी कभार सफ़ीहन उसकी खबर लेने आई तो उसको लड़कियों के साथ या गुड़ियाँ खेलते देखा या हंडकुलियाँ पकाते। एक दिन फजीलत को घर जाने में देर हो गई। सहीफ़न उसको लेने आई तो क्या देखती है, महमूदा कहानियाँ कह रही है और मकतब की सब लड़कियाँ घेरे हुए हैं और ख़ुद उस्तानी जी लड़कियों में बैठी कहानी सुन रही हैं। सफ़ीहन का जी जल के खाक हो गया और बोली, वाह उस्तानी जी, अच्छा तुमने लड़कियों का नास मार रखा है। जब कभी मैं फजीलत को देखने आई, इसको पढ़ते ना पाया। मकतब क्या है, खेल खाना है, तभी तो लड़कियां दौड़ दौड़ के आती हैं। सफ़ीहन की ये बात सबको नागवार हुई, खसूसन उसकी बेटी को, मगर उस्तानी के अदब से किसी ने जवाब नहीं दिया। आखिर उस्तानी जी ने कहा, बुआ अगर तुम्हारी मर्ज़ी के मुआफ़िक तुम्हारी लड़की की तालीम नहीं होती तो तुमको इख्तियार है अपनी लड़की को उठा लो, मगर नाहक इल्ज़ाम मत लगाओ। भला मैं तुमसे पूछती हूँ, फजीलत ने पिछले मकतब में कितने दिन पढ़ा? सफ़ीहन, मीरा जी के चांद चढ़े इसको बिठाया था और माह रजब से तुम्हारे यहाँ पढ़ रही है। पिछले मकतब में इसने डेढ़ सिपारा पढ़ा था। असगरी, यानी एक महीने में आधा सिपारा। यहाँ आए इसे चार महीने हुए हैं और साढ़े सात सिपारे पढ़ लिए हैं, यानी पुराने मकतब से दुगने। जब फजीलत यहाँ आई तो इसको लकीर तक खींचनी नहीं आती थी, अब अपना नाम और पता लिख लेती है। पहले बीस तक गिनती नहीं जानती थी, अब पंद्रह का पहाड़ा याद करती है। पहले कैंची तक सीधी भरनी नहीं आती थी, अब इसके हाथ का बखिया देखो। अकीला, फजीलत ने जो कुर्ती में बखिया किया है ज़रा इनको दिखाना। और इसके हाथ का मुरमुरा, बूटियाँ, लहरिया, छड़ियाँ, जाल, तुरपाई, बुरा भला जो कुछ है सब उठा के ले आओ।
फजीलत खुद दौड़ी दौड़ी गई, जाकर अपना कशीदाकारी का बक्सा उठा लाई। असगरी ने कहा, बुआ बोलो, कुछ इंसाफ भी है, चार पाँच महीने में तुम्हारी लड़की और क्या सीख लेती। सफ़ीहन तो ऐसी शर्मिंदा हुई कि घड़ों पानी पड़ गया। उस्तानी जी से आंख नहीं मिला सकती थी। लजाजत से कहने लगी, उस्तानी जी मुझको इसकी कुछ खबर न थी। फजीलत दिन भर तो यहाँ रहती है, रात को देर से जाती है, खाना खाया और सो गई, मुझे इससे पूछने का इत्तिफाक नहीं होता। दो चार मर्तबा जो मैं इधर आई तो कभी इसको गुड़ियाँ खेलते पाया, कभी हंडकुलियाँ पकाते, कभी कहानियाँ सुनते। इससे मुझे ख्याल हुआ कि अपना वक्त खेल कूद में खोती है, इसलिए मेरे मुंह से बात निकल गई, मुझे माफ़ कीजिए। असगरी ने कहा, तुम्हारा शुबा बेजा नहीं था, लेकिन मैं इन बच्चियों को खेल ही खेल में काम की बातें सिखाती हूँ। हंडकुलियों में लड़कियाँ हर तरह के खाने की तरकीब सीखती हैं। इनको मसालों का अंदाज़ा, जायके की शनाख्त, बू बास की पहचान होती है। क्यों फजीलत, परसों तुम लड़कियों ने ज़रदा पकाया था, ज़रा इसकी तरकीब और हिसाब किताब तो सुनाओ। फजीलत, पहले सेर भर चावल को लगन में भिगोया, धेले की डंडियाँ मंगवाई, उनको सेर भर पानी में जोश दिया। जब उबाल आ गया और रंग कट गया तो छान कर अरक में चावल डाल दिए। जब चावल अधकचरे हो गए और एक कन्नी रही तो कपड़े पर फैला दिए कि जितना पानी है निकल जाए। फिर आध पाव घी देगची में लौंगों का भगाड़ दे के कड़कड़ाया, ऊपर चावल डाल दिए। इसके ऊपर चावलों के हम वज़न खांड, अटकल से इतना पानी भी डाल दिया कि चावल में जो एक कन्नी बाकी थी वो गल जाए। फिर एक छिटाक किशमिश घी में कड़कड़ा के जब फूल गई चावलों में डाल दी, ऊपर तले अंगारे रखकर दम दे दिया। असगरी, तरकीब तो दुरुस्त है, लेकिन तुम्हारे चावल बैठ गए थे। मालूम होता है तुमने कपड़े पर फैलाकर ठंडे पानी से उनको धोया नहीं था। फिर सफ़ीहन से कहा, क्यों बुआ, जर्दा तो तुम्हारी लड़की ने ठीक पकाना सीख लिया, ये सब हंडकुलिया की बदौलत हुआ। बुआ महमूदा, कल तुम लड़कियों ने साझा मिलाया था, ज़रा जर्दे का हिसाब किताब तो सुनाओ। महमूदा अपनी हिसाब की किताब उठा लाई और कहा, उस्तानी जी, छः सेर चावल पौने तीन आने के, एक पैसे की डंडियाँ और लौंगे, एक सेर घी भगाड़ते वक्त डाला, एक पाव दम देते वक्त डेढ़ आने का घी खर्च हुआ। चौसेरी खांड चार आने की, एक पैसे की किशमिश, कुल पौने ग्यारह आने खर्च हुए। दस लड़कियों का साझा था, पौने दो आने मेरे थे, बाकी सबका एक एक आना। असगरी ने कहा, महमूदा तुमने धोखा खाया। महमूदा ने कुछ देर सोचा तो कहा, हाँ उस्तानी जी, चावलों में कोड़ियाँ बचीं, वो नामुराद बनिए ने हज़म की। आय हाय, डंडियाँ और लौंगे उन्हीं कोड़ियों में आ जाती। दयानत, जाइयो ज़रा बनिए से कोड़ियाँ मांग कर ला।
असगरी, हैं हैं, क्या करती हो? कोड़ियों का मामला और परसों की बात, अब कुछ मत कहो। तुम्हारी गलती की सज़ा है कि इतना नुकसान सहो। फिर हुसन आरा से बोली, जर्दे की तरकीब और लागत तो मालूम हो गई, भला देगचा भर के जर्दा पकाया, तुम लोगों ने क्या किया? हुसन आरा, दो रकाबी भरकर अल्लाह के नाम की मस्जिद में भेज दी, बाकी में तेरह तश्तरियाँ भरी गईं। मकतब में हम सब पच्चीस लड़कियाँ हैं, दो दो के हिस्से में एक एक तश्तरी आई, तेरहवीं तश्तरी में मैं अकेली थी। असगरी, क्या तुमने दोहरा हिस्सा लिया? हुसन आरा, नहीं, मेरी तश्तरी आधी ही थी। असगरी, तुम बिरादरी से अलग क्यों रहीं? हुसन आरा से पहले उम्मतुल्लाह ने कहा, इनको सबके साथ खाते घिन आती है। हुसन आरा, नहीं उस्तानी जी, मैं सबके पीछे आई, इसलिए दस्तरखान पर सबसे पीछे रह गई। आप महमूदा बेगम से दरियाफ़्त कर लीजिए। उम्मतुल्लाह ने कहा, क्यों भी, अभी थोड़ी देर हुई तुम मेरा झूठा पानी पीने पर लड़ नहीं चुकी? हुसन आरा, मैं लड़ी थी या सिर्फ इतना कहा था कि जितनी प्यास हो उस कदर पानी निकाला करो, गिलास में झूठा पानी छोड़ना ऐब की बात है। असगरी ने महमूदा से कहा, वो रिसाला जो मैंने तुमको दिया था ख़वान नेमत, उसमें से सब खाने पकाकर देख चुकी या अभी रहते हैं? महमूदा, हर किस्म के कबाब सीख पसंदों के और शामी, उसके अलावा कोफ्ते, पुलाव, कौरमा, बिरयानी, ज़रदा, मतंजन, दही बड़े, घी की तली दाल, कचौरियाँ, फीरनी, हलवा, नरम अंदर से। अपनी दानिश में तो सब चीज़ें कई कई बार पकवा चुकी हूँ। असगरी ने सफ़ीहन से कहा, बुआ हंडकुलियाँ का तो नाम है, वरना मकतब में जो चीज़ पकती है ख़ासे कुनबे के लायक पकती है। अब तुमको यहाँ हंडकुलियाँ का फ़ायदा तो मालूम हो गया होगा। रात ज़्यादा हो गई है और लड़कियों के घर ज़रा दूर हैं। अगर कल आओ तो तुमको कुड़ियों के घर की सैर कराएं और अभी शाम तक रहो तो कहानियाँ भी सुनवाएं। गर्ज़ उस वक्त रात ज़्यादा हो गई थी, सब लोग रुखसत हो गए। चलते हुए सफ़ीहन असगरी के आगे हाथ जोड़ के कहने लगी, उस्तानी जी, लिल्लाह मेरा कसूर माफ़ कर दीजिएगा।